बार्टिय सेना में पदस्त सैनिक मोर सिंग धंगर काउन उनके ग्रह शेतर शाचापुर जिले में गाउं रनायाल निवासी में अंतिम संसकार किया गया गायतरी परिवार के सदस्यों ने गायतरी मंत्रोचार के साथ सैनिक का अंतिम संसकार करवाया शोहित जवान को तिरंगे में लिप्टा पार्थिव शरीर भुपाल से रनायाल सड़क मार्ग से लाया गया पूरे रास्ते में देश भक्ति के गीत और सैनिक के सम्मान में ज्यकारे लग रहे थे पार्थिव शरीर की एक जलक पाने के लिए लोगों की भारी भीड उमड पड़ी रास्ते में लोगों ने पुश पर पित्तर सैनिक को शद्धान जली दी बड़ी संख्या में ग्रामिन और परिजन शामिल हुए करे लिए ने लिए ले ले लुपत्र अबरोंगानिक भीड़ी हुए पर उे ले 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 कारभ़ी इन्सार ये ले कारी ले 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 के ले थे हुए हुआँ हैं!! हुआँट! मोर्सियान धनगर अरुनाचल प्रदेश में आर्मी में सैनिक के पदपर पदस्त थे बता दें कि दो जवान सेना के वाहन से जा रहे थे तबी वाहन खाई में गिर गया जिसमें काला पीपल के रनायल गाउं के निवासी मोर सिंग शहीद हो गए शहीद मोर सिंग चार साल पहले ही सेना में भड़ती हुए थे जिनकी अभी शादी नहीं हुई थी मोर्सिया के परिवार में एक बड़ा भायर वही छोटी बहन है मा की पहले से ही मृत्य हो चुकी है वह पिता बिक्रम सिंग ने अब अपने बेटे को भी धोका दे दिया काला पीपल विधायक कुणाल चौधी ने शहीद मोर सिंग के स्मृती में पांच लाख रुपे विधायक निधी से देने की घोश्टा की इस निधी से रनायल में खेल मैदान बनाया जाएगा शाजापूर से सुनीर गोयल की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद